यस, तो आज का हमारा हेडिंग क्या रहेगा? IUPAC nomenclature of coordination compounds. देखो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड्स को आ, की जो नेम राइटिंग है, है ना, फॉर्मूला से हम लोग नेम राइटिंग करते हैं, nomenclature. IUPAC ने उसके लिए कुछ रूल्स बनाए हैं, ठीक है। ये जो IUPAC nomenclature के जो रूल्स हैं, ये हमें रूल्स याद नहीं करने हैं। We have to just understand these rules and we have to learn how to apply these rules to the problem. Okay, so directly we will learn these rules by uh, solving the examples. We will learn these rules by solving the examples. Okay, तो uh, यस, uh, सबसे पहले मैं एक बहुत बेसिक बात आपको बता देता हूं कि आप किसी भी सोल्ट का नाम लिखते हैं, है ना, naming of salt, salt naming, ठीक है, आप लोग लिखते भी जा सकते हो इसको। सोल्ट की जो नेम राइटिंग होती है किसी भी सोल्ट की, तो वो, वो जो सोल्ट की नेम राइटिंग है उसमें एक चीज फिक्स है, पहले आप कैटायन लिखते हैं, बाद में आप एनायन लिखते हैं। जैसे आपने लिखा सोडियम क्लोराइड और आपने लिखा कैल्शियम क्लोराइड। अब सोडियम क्लोराइड का जो नाम है वो क्या है? Sodium chloride. अब आप यहाँ पे एक चीज देखिए कि हमने पहले हमेशा कैटायन को लिखते हैं, एनायन को बाद में लिखते हैं, और कैटायन और एनायन में एक स्पेस देते हैं, ठीक है। कैटायन और एनायन में एक क्या है यहाँ पर स्पेस है। इसके अलावा इसको लिखते हैं हम लोग कैल्शियम क्लोराइड, इसको कैल्शियम डाइक्लोराइड तो नहीं लिखते ना, okay, only calcium chloride. It means we never mention the number of ions, है ना, we never mention the number of ion, so it is also calcium chloride though it has two chloride ions. ये बात समझ में आ गई आपको? सेम रूल जो सोल्ट नेमिंग का है, same rule will be applicable to coordination compounds, है ना। जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड सोल्ट की फॉर्म में है उन पे अप्लाई होगा। जैसे एक बहुत छोटा सा हम लोग आ, आ, ले, ले लेते हैं, है ना। जैसे हमने आयरन का लिया और आयरन का हमने कोई भी कॉम्प्लेक्स ले लेते हैं एच टू ओ सिक्स, और यहाँ पर हमने लिया सी एल थ्री। ओके, अब देखो ये सोल्ट है, सोल्ट क्यों है मैं बता देता हूं आपको। ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी है, ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे पॉजिटिव चार्ज है या निगेटिव चार्ज, बताओ फटाफट बताओ। कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे निगेटिव चार्ज है या पॉजिटिव चार्ज? हम्म, कैसे पता चलेगा बताना जरा। कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे आपको, हाँ पॉजिटिव चार्ज है।
सर पॉजिटिव चार्ज है।
कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे पॉजिटिव चार्ज कैसे है मैं बता देता हूं। सबसे पहला तो यही है कि हम फॉर्मूले में भी कैटायन को पहले लिखते हैं, फॉर्मूले में भी कैटायन को पहले लिखते हैं। आपने सोडियम को पहले लिखा ना, तो सोडियम क्या है, कैटायन है। कैल्शियम को पहले लिखा ना आपने, तो कैल्शियम कैटायन है। तो ये एक सोल्ट है, इसको बोलते हैं कोऑर्डिनेशन सोल्ट। ये आपका कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है जो सोल्ट की फॉर्म में है, ठीक है। यहाँ पर ये जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी है ये पॉजिटिव है और ये आपका निगेटिव है, ठीक है।
अब यहाँ पर आप वैसे भी देख सकते हैं कि सी एल थ्री है, है ना, इसका मतलब इस पे कितना चार्ज हुआ, कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे थ्री प्लस चार्ज हुआ। इतनी बात क्लियर हो गई, ओके। इसका मतलब हम सबसे पहले हमें नाम लिखना है पॉजिटिव पार्ट का, राइट। हमने सोल्ट से यही देखा ना कि पॉजिटिव पार्ट का नाम लिखना है, पॉजिटिव पार्ट का नाम लिखते हैं, ठीक है। अब पॉजिटिव पार्ट के नाम से सारी स्टोरी स्टार्ट होती है, वो हम बात करेंगे बाद में, ठीक है। पहले और देख लेते हैं कोऑर्डिनेशन कंपाउंड आपको किस किस फॉर्म में मिल सकता है। ये कोऑर्डिनेशन सोल्ट है, कोऑर्डिनेशन सोल्ट एक ये भी है, है ना, ये भी है, ये लो, ये भी एक कोऑर्डिनेशन सोल्ट है, है ना। इसमें यहाँ पर ये पॉजिटिव है, पोटेशियम है, ये पॉजिटिव है, और ये कोऑर्डिनेशन एंटिटी है वो निगेटिव है, देख लो। तो कोऑर्डिनेशन एंटिटी आपको बहुत बार पॉजिटिव भी मिल सकती है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी बहुत बार आपको निगेटिव भी मिल सकती है। It is also a coordination salt, ठीक है। और क्या है, और बहुत बार ऐसा हो सकता है कि आपको जो कोऑर्डिनेशन कंपाउंड है वो न्यूट्रल मिले। कैसे न्यूट्रल मिले, ये देखो सी आर, सी आर में हमने एच टू ओ लगा दिया थ्री और सी एल लगा दिया थ्री। तो अब क्या हुआ, ये जो सी आर पे प्लस थ्री चार्ज था, ये इस जो लिगेंड है थ्री क्लोरीन इसी से सेटिस्फाई हो गया और अब इस पे कोई चार्ज नहीं है, तो ये न्यूट्रल कोऑर्डिनेशन एंटिटी है। तो इन तीनों तरह से हम लोग डील करेंगे, when the coordination entity is neutral, when the coordination entity is negatively charged, when the coordination entity is positively charged. ये बात समझ में आ गई, ओके। अब बात करते हैं वापस उसी रूल की। सबसे पहले लिखना है हमें पॉजिटिव, पॉजिटिव पार्ट को पहले लिखना है। अब पॉजिटिव हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है, तो कोऑर्डिनेशन एंटिटी का जो नाम लिखते हैं उसमें क्या चीज ध्यान रखते हैं वो देख लो। इसका नाम हम लोग लिख रहे हैं F E H two O six, C L three का, ठीक है। तो पहले कोऑर्डिनेशन एंटिटी, अब कोऑर्डिनेशन एंटिटी में दो पार्टनर हैं, देखो एक तो मेटल है, एक लिगेंड है। बात आपको समझ में आ रही है, एक क्या है मेटल है, एक क्या है लिगेंड है। लिगेंड को पहले लिखते हैं, बहुत सिंपल सी बात है। किसको पहले लिखते हैं बताना जरा, <clears throat> बोलो।
लिगेंड।
लिगेंड को आप, लिगेंड को आप पहले लिखोगे। अब लिगेंड हमारा क्या है बताना जरा, ये, ये भी एक क्वेश्चन है। व्हाट्स द लिगेंड, बताओ फटाफट बता दो। हम्म?
सर डोनर एटम है जो
हम्म, नहीं नहीं नहीं, लिगेंड हमारा यहाँ पर पूरा एच टू ओ एक इटसेल्फ है ligand. Donor atom is oxygen, donor atom is oxygen, but ligand is H two O, right? And what we will write for H two O, whether we will write water, what we will write?
Sir aqua.
Aqua, aqua. We write aqua for H2O. ये I U, IUPAC ने सजेस्ट कर दिया कि आप इसको H2O को आप क्या बोलेंगे, एक्वा बोलेंगे। इसी तरह से और भी बहुत सारे लिगेंड हैं जिनके लिए स्पेशल नेम्स हैं, वो हम अभी देखने वाले हैं। सबसे पहले हम अभी ये देख लेते हैं कि इस कॉम्प्लेक्स का नाम क्या है, कैसे लिखेंगे। बहुत सिंपल सी बात है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी का नाम हमें पहले लिखना है। कोऑर्डिनेशन एंटिटी में आपको लिगेंड का नाम पहले लिखना है। लिगेंड के नाम में आप अब देखेंगे एक्वा कितने हैं, सिक्स हैं, तो आप क्या लिखेंगे, हेक्सा, हेक्सा एक्वा। इसमें कोई दिक्कत है क्या, बताओ जरा। सिक्स लिगेंड है, हेक्सा एक्वा। अब क्या लिखेंगे, मेटल लिखेंगे। मेटल क्या है हमारा, आयरन है, आयरन आयरन ब्रैकेट में इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ भाई, ऑक्सीडेशन स्टेट कितनी है बताओ। हेक्सा एक्वा आयरन ब्रैकेट में ऑक्सीडेशन स्टेट बताते जाओ भाई फटाफट, बिना देर किए, जल्दी से, फास्ट। हम्म, आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट क्या आ गई, नहीं पता? हम्म,
Plus three.
प्लस थ्री। ऑक्सीडेशन स्टेट तो हमें निकालनी पड़ेगी, ये हम सीख चुके हैं ऑक्सीडेशन स्टेट किस तरह से निकालनी है, कल का वीडियो आप देख सकते हैं। और यहाँ पर nomenclature में ऑक्सीडेशन स्टेट को हमेशा एज ए रोमन नंबर लिखते हैं, इस तरह से ब्रैकेट में। ये हमने कोऑर्डिनेशन एंटिटी का नाम लिख लिया है और कोऑर्डिनेशन एंटिटी में कुछ ही नहीं है, लिगेंड एक्वा है वो सिक्स है, आयरन है, आयरन की ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई। ये हमने कोऑर्डिनेशन एंटिटी जो कि पॉजिटिव पार्ट है उसका लिख लिया है। अब हम एक स्पेस देंगे और स्पेस देने के बाद क्या लिखें बताओ, ट्राइक्लोराइड लिख दूं, बताओ क्या लिखूं?
सर इधर आयरन को फेरस नहीं लिखेंगे क्या?
हाँ यस यस यस, आयरन को फेरस नहीं लिखेंगे और ये सब, ये देखो ये आयरन को फेरस नहीं लिखेंगे, आयरन का जो मेटल का नाम है वही हम लोग यहाँ पर यूज लेंगे। फेरस और फेरिक जो है, ferrous basically plus two oxidation state को इंडिकेट करता है और ferric basically plus three oxidation state को इंडिकेट करता है। लेकिन आईयूपीएसी वालों ने कह दिया कि मेटल का आपको फेरस और फेरिक के चक्कर में नहीं पड़ना है, you will write iron and you will mention the oxidation state in bracket, right? Is it okay? Okay, अब ये कैटायन का नाम हो गया, जरा देखना उसमें कैटायन है ये एंटिटी, हमने कैटायन का नाम लिख दिया कोऑर्डिनेशन एंटिटी का। एक चीज ध्यान रखना, मैंने कहीं स्पेस नहीं दिया है, आयरन और एक्वा के बीच में, हेक्सा और एक्वा के बीच में I have, uh, uh, not inserted space, that's why coordination entity का नाम कंटिन्यूअस होगा विदाउट एनी स्पेस। ये बात क्लियर? स्पेस कब आएगा? कैटायन और एनायन के बीच में, है ना, जो कि एक जनरल रूल है। तो अब ये कैटायन का नाम हो गया, ये कैटायन का नाम हो गया। अब आप देंगे एक स्पेस और स्पेस देने के बाद में आप एनायन लिखेंगे, एनायन आपके क्लोराइड हैं। What should I write, trichloride और chloride? Yes please,
Chloride sir.
chloride, because we will not, uh, mention the number of anion. ये इसका नाम हो गया। बता दो इसमें कोई दिक्कत है तो? कोई दिक्कत नहीं है? हम्म, चलो अब आपने एक ही तरह का लिगेंड लिया। अब हम एक काम करते हैं, हमारे पास अलग-अलग तरह के लिगेंड हैं और देखते हैं उनका नाम कैसे लिखेंगे। लेकिन उससे पहले कुछ लिगेंड्स हैं, उनके क्या नाम लिखने हैं क्या नहीं लिखने, इसके लिए हमारे पास एक टेबल है और जल्दी से उस टेबल को विजिट करते हैं, है ना। वो आप उस टेबल को समझ लीजिए, आपको लिखने की जरूरत नहीं है, उस टेबल को समझ लीजिए क्योंकि हम, मैं वो टेबल आपको इनकॉर्पोरेट करके इनमें दे दूंगा, ठीक है। अब मैं जो आपको बताने जा रहा हूं वो समझ लो जरा, वो समझ लो, ठीक है।
यस, ओके। सबसे पहले हमने अभी जो H2O लिगेंड था वो हमारा न्यूट्रल लिगेंड था, ठीक है, न्यूट्रल लिगेंड था। और न्यूट्रल लिगेंड और कौन-कौन से हैं, उनके नाम क्या है वो देख लो फटाफट, आपको वैसे ही याद हो जाएँगे। ये H2O, H2O को हम बोलेंगे एक्वा, ठीक है। अब इस लिस्ट में देख लो भाई फटाफट कौन क्या क्या है। यस, H2O हो गया आपका एक्वा। NH3 को आप क्या बोल रहे हैं, एमीन। जरा देखना जरा, एक तो, एक तो एमीन होता है, एमीन यानी कि R N H two, right, है ना। एक है यहाँ पर इन्होंने अलग सा नाम दिया है उसको A double M I N E, amine. किसके लिए, NH3 लिगेंड के लिए। You will write amine for NH3, you will write carbonyl for CO, CO ligand जिनमें मेटल की ऑक्सीडेशन स्टेट जीरो होती है, कल हमने बात की थी ना, उसके लिए आप कार्बोनिल लिखेंगे, आप लिखते जाओ चाहे कॉपी में इनको, यस बेटर टू राइट, ठीक है, है ना। ये लिस्ट बना लो न्यूट्रल लिगेंड की, H two O, N H three, C O, aqua, amine और कार्बोनिल इनको बोलते हैं। If ligand is NO, it is also a, a neutral ligand, it, it is known as, you will write what, nitrosyl for it, okay. If the ligand is CS, you will write thiocarbonyl. What? Thiocarbonyl. So these are the five frequently used neutral ligand. So please, please write their names in your copy and, uh, just identify the name for the neutral ligand, है ना। आपको जो ज्यादा तीन काम आएँगे वो एक्वा, एमीन और कार्बोनिल, ये काम आएँगे। इसके अलावा अब देख लेते हैं, आपको तो पता ही है कि न्यूट्रल लिगेंड है वो भी काम कर सकते हैं, जो एनायनिक लिगेंड है, एनायनिक, अ, जो आयंस होते हैं, है ना, negatively charged ions, they can also act as ligand, anionic ligand, ठीक है। एनायनिक लिगेंड के लिए क्या लिखते हैं, उसके लिए मेरी बात सुन लो, पहले मेरी बात सुन लो। लास्ट का जो ई आता है इनके नाम में, इसको हम कर देते हैं ओ से रिप्लेस। किससे replace? E will be replaced by O. अब ये जो है, ये जो OH है, इसका नाम क्या है बताना जरा, हाइड्रोक्साइड, यही है ना, हाइड्रोक्साइड, यही नाम है ना इसका, ठीक है। अब हाइड्रोक्साइड का आप लास्ट का वो ई आप क्या करेंगे, रिप्लेस कर देंगे, तो इसका नाम क्या हो जाएगा, हाइड्रोक्सीडो। लिख लो हाइड्रोक्सीडो, ये लो हो गया हाइड्रोक्सीडो। आपको सिर्फ लास्ट का ई हटाना है। ये क्या है भाई बताना जरा, इसका नाम क्या है, नॉर्मल कार्बोनेट, कोई दिक्कत नहीं है, CO3 two minus लिखते जाओ, कार्बोनेट, आपको लास्ट को ई हटाना है, क्या हो गया, कार्बोनेटो, कार्बोनेटो। ये क्या है जरा नाम बताना इसका, कौन सा लिगेंड है ये,
ऑक्सलेट।
ऑक्सलेट।
ओके।
आप लास्ट का ई, ई डिलीट करेंगे and the E will be replaced by O and it will become oxalato, oxalato, सब में ओ आ रहा है देखो, हाइड्रोक्सीडो, कार्बोनेटो, ऑक्सलेटो, ठीक है। और क्या आ रहा है देखनो जरा, सल्फेटो, देखो सल्फेट का हो गया सल्फेटो, नाइट्रेट, नाइट्रेट का हो गया नाइट्रेटो, और ये है क्या है, सल्फाइट, सल्फाइट का हो गया सल्फीटो, ये क्या है, एसीटेट का हो गया एसीटेटो, लास्ट का E will be replaced by O. बात आपको समझ में आ गई होगी, यस।
इसी तरह से जरा देखना ये क्या है, क्लोरीन। इसका बहुत सारी बुक्स क्लोरो यूज लेते हैं, लेकिन आजकल वो एकदम क्लियरली, आ, रिप्लेस हो गया और आप उसे लिखेंगे chlorido. You will write what, chlorido, because आपको करना क्या है, जो क्लोराइड है, क्लोराइड वर्ड में the last E will be replaced by O and the name will become chlorido. Okay, yes, this is, uh, yes, bromido, this is like bromido. What you will write, लिखते जाओ भाई, ब्रोमिडो, है ना। और नहीं, इसको भी आप छोड़ दीजिए, इसको लीजिए, ये काफी ज्यादा काम आएगा आपके, साइनिडो। इसका क्या नाम है भाई, साइनाइड बोलते हैं ना इसको, साइनाइड आयन, राइट। तो इसका नाम क्या हो जाएगा, साइनिडो। लिख लो भाई, साइनिडो। ये आपका सल्फाइड है, ये हो जाएगा सल्फीडो, ठीक है। ये आपका ऑक्साइड है, ये हो जाएगा ऑक्सीडो हो जाएगा वैसे तो, है ना, ऑक्सो भी लिखते हैं बहुत बार, ठीक है। ये आपका एमाइड है, एमाइड है, क्या बन गया, एमिडो, एमिडो। तो इस तरह से लिगेंड्स की जो लिस्ट है चार्ज वाली, वो आपको याद करनी पड़ेगी। चार्ज आपको पता होना चाहिए लिगेंड का, क्यों, क्योंकि आपको निकालना है ऑक्सीडेशन स्टेट। बात समझ में आ गई? ऑक्सीडेशन स्टेट मेटल की निकलने के लिए आपको चार्ज पता होना चाहिए, डेंटिसिटी पता होनी चाहिए। डेंटिसिटी तब, अ, क्यों पता होनी चाहिए, क्योंकि लिगेंड की डेंटिसिटी से आप निकालते हैं कोऑर्डिनेशन नंबर, वो किससे निकलेगा, डेंटिसिटी से। तो एक मेटल का कोऑर्डिनेशन नंबर के लिए आपको लिगेंड की डेंटिसिटी चाहिए, एक मेटल का, आ, आ, ऑक्सीडेशन स्टेट के लिए आपको लिगेंड का चार्ज चाहिए, ठीक है। तो एक लिगेंड की जो लिस्ट आपकी बनेगी उसमें चार्ज और उसकी डेंटिसिटी आपको पता होनी चाहिए, ये बहुत ज्यादा जरूरी है, ठीक है, है ना। ओके, अब बात करते हैं कुछ हमारे एम्बिडेंटेंट लिगेंड है, है ना, उनकी बात कर लेते हैं। कुछ एम्बिडेंटेंट लिगेंड है, तो एम्बिडेंटेंट लिगेंड तो आप लोग जानते हो ना, जानते हो कि नहीं जानते हो बताओ? एम्बिडेंटेट लिगेंड बताओ, हम्म, कौन कौन से हैं, वैसे ही बता दो मुझे। एम्बिडेंटेंट की बात कर लेते हैं, कौन कौन से एम्बिडेंटेंट लिगेंड, कौन कौन से हमने लिए हुए हैं? सीएन लिया है क्या, NO2 भी लिया है क्या, और कौन सा लिया है, एससीएन लिया है क्या, बताना जरा, ठीक है, है ना। तो सीएन, अ, में आपको किसी को याद हो तो, अ, बता दो, सीएन में क्या, क्या, किस तरह से लिखेंगे या नाइट्रो में किस तरह से लिखेंगे। जैसे नाइट्रो का एग्जांपल मैं आपको दे देता हूं, इसमें दो डोनर एटम है, ये या तो ऑक्सीजन को यूज लेगा या ये नाइट्रोजन को यूज लेगा बॉन्ड बनाने में, ठीक है। डोनर एटम दो है लेकिन it behaves like a unidentate ligand, okay, है ना। Means at a time it uses a single donor atom only and forms a single coordination bond with the metal ion.
In spite of that it has two donor atom, right? Okay, तो ये इसका क्या है? आ, अब आप, आप इसको कैसे लिखेंगे, ये बहुत ही इजी है। जो ये जो हमारे, आ, क्या बोलते हैं, लिगेंड्स है वो बता दो भाई, इसके लिए क्या लिखोगे आप? सुन लो जरा, आप मेरी बात सुन लो, ये एग्जांपल लिख लो, NO2 वाला काफी इंपॉर्टेंट है। नाइट्रीटो ओ, क्या लिखेंगे आप इसको? नाइट्रीटो ओ। ओ, ये ओ क्या इंडिकेट करता है? This O indicates that the donor atom is O, okay, है ना। और इसको क्या लिखेंगे आप लोग? इस NO2 को आप लिखेंगे नाइट्रीटो एन, नाइट्रीटो एन, ठीक है। तो एम्बिडेंटेट लिगेंड का जो नेमिंग है वो आप इस तरह से करेंगे, मैं आपको बता देता हूं। ये आप तो लिख लो नाइट्रेटो ओ, नाइट्रेटो एन। और उसके बाद में कल हमने एम्बिडेंटेट लिगेंड की बात की थी, किसको क्या लिखते हैं, तीन ही एम्बिडेंटेट लिगेंड है भाई, ज्यादा नहीं है, उनको याद कर लो, आपको कभी कोई दिक्कत नहीं आएगी। एम्बिडेंटेट लिगेंड कहाँ गए? आए नहीं, यस आ तो गए, यस देख रहे हो आप लोग, एम्बिडेंटेट लिगेंड सीएन, यदि नाइट्रोजन से बॉन्ड बनाएगा तो आइसोसाइनिडो बोलोगे आप, यदि कार्बन से बॉन्ड बनाएगा तो आप उसको साइनिडो बोलोगे, नाइट्रोजन से बॉन्ड बनेगा तो नाइट्रीटो एन बोलोगे, ऑक्सीजन से बॉन्ड बनेगा तो नाइट्रीटो ओ बोलोगे। एस सी एन में आप, आ, आ, एस से बॉन्ड बनेगा तो थायोसाइनेटो एस, और एन से बॉन्ड बनेगा तो थायोसाइनेटो एन। बात समझ में आ गई? थायोसाइनेटो एस और एन आप कब लिखेंगे? जब सल्फर डोनर एटम है, then you will write S, if nitrogen is donor atom then you will write N. बात समझ में आ गई? तो इनको, आ, अब, आ, बहुत सारे कुछ लिगेंड्स हैं, उनसे इंट्रोडक्शन आपका हो गया है। एनायनिक लिगेंड के लिए भी किस तरह से नाम लिखते हैं ये भी आपको पता चल गया है। हम एक एक करके छोटी-छोटी कुछ प्रॉब्लम्स है उनको ले लेते हैं, आपके कई डाउट और क्लियर होंगे, है ना। तो सबसे पहले लेते हैं कि हमें, आ, क्या बोलते हैं, यस ओके, हम्म, यस, यहाँ हम थे और हम इसको कर लेते हैं थोड़ा सा फुल स्क्रीन, ओके यस। अब <clears throat> इतने जो आपने रूल पढ़े हैं ना, इसके बेसिस पे, आ, एक छोटा सा नाम है वो आप मुझे सजेस्ट करेंगे और उसमें कोई दिक्कत आती है तो आप मुझे बताएंगे, ठीक है। सबसे पहले मैंने लिखा क्रोमियम, ये हम एग्जाम्पल ले रहे हैं, we will learn this, uh, uh, rules by, uh, which one, yes examples, okay. इसका आपने लिखा है 6 है ना ये, ठीक है, तो हम कर देते हैं बी आर थ्री, ओके। फटाफट आप मुझे इसका नाम बताइए, फटाफट जल्दी से बिना देर किए।
Hexaammine chromate bromine.
hmm, Hexa
Ammine
amine
chromate.
Chromate, chromate.
Yes, sir.
नहीं, क्रोमियम, मेटल का नाम, हाँ मेटल का नाम क्रोमियम लिखेंगे और ऑक्सीडेशन स्टेट लगाएँगे थ्री और एक स्पेस देकर के फिर लिखेंगे ब्रोमाइड।
क्रोमियम।
अब इसको आप कहोगे सर इसमें आईडीओ नहीं लगाया आपने, वो इसलिए नहीं लगाया क्योंकि ये लिगेंड नहीं है, वो केवल लिगेंड के लिए था। जो लास्ट में हम ई को रिप्लेस करके ओ बना रहे हैं ना, सल्फेट को सल्फेटो, क्लोराइड को क्लोरिडो, साइनाइड को साइनिडो, वो केवल लिगेंड के लिए है, है ना। यहाँ पर ये सिंपल एनायन है, काउंटर आयन है, लिगेंड नहीं है, ये इसका नाम है। ठीक है, अब मैं आपके सामने, हाँ बताओ,
सर सर यहाँ पे अमीनो क्यों नहीं आया?
प्रिंसिपल के कहीं है कि मैं बार जो।
एमिनो क्यों नहीं आया? वेरी गुड, अच्छी बात है। एमिनो क्यों नहीं आया देख लो जरा, मैं कुछ न्यूट्रल लिगेंड लिख रहा हूं आपके सामने, वापस देख लो उनके नाम क्या है, आईयूपीएसी ने फिक्स कर दिए। देखो ये न्यूट्रल लिगेंड है, जो ई को रिप्लेस करके हमने ओ में किया है, that is for anionic ligand, anionic ligand only, anionic ligand only. This rule is exclusively for anionic ligand only, not for all ligands. जैसे ऑर्गेनिक लिगेंड होते हैं ना, ऑर्गेनिक लिगेंड, ऑर्गेनिक लिगेंड जैसे बेंजीन एक लिगेंड है, बेंजीन एक लिगेंड है, बेंजीन को आप क्या लिखोगे? बेंजीन को बेंजीन ही लिखोगे। ऑर्गेनिक लिगेंड्स का नाम है वो एज सच रखा जाता है। जैसे मिथाइल आ, आ गया तो आप उसको मिथाइल ही लिखेंगे, इथाइल आ गया आप उसको इथाइल ही लिखेंगे। पिरिडीन एक लिगेंड है जिसका पीवाई, आ, जिसका एब्रीविएशन है, है ना, पीवाई, और इसका फुल नेम है पिरिडीन, तो आप इसको पिरिडीन ही लिखेंगे, इसमें आप पिरिडीनो नहीं लगाएंगे because this is neutral ligand and this is what organic ligand. तो ऑर्गेनिक लिगेंड्स और न्यूट्रल लिगेंड के लिए बताया हुआ है आईयूपीएसी ने। न्यूट्रल लिगेंड के लिए तो कुछ नाम उसने खुद बता दिए आईयूपीएसी ने कि भाई आपको ये न्यूट्रल लिगेंड मिलेंगे तो आप इनका ये नाम लिखेंगे, और ऑर्गेनिक लिगेंड चाहे कोई भी हो उसका वो का वो नाम ही रखना है। जैसे आपको ये बहुत मिलेगा, इसका पूरा नाम बता दो अब मुझे फटाफट, फटाफट पूरा नाम बता दो इसका।
Ethylene diamine.
Ethylene di
यस, ये यस इथाइलिन और डाइएमीन। अब ये डाइडेंटेट लिगेंड है या क्या है बताओ जरा। हम्म,
Didentate.
Direct.
डाइडेंटेट है, तो ये इथाइलिन डाइएमीन इसका कॉमन नेम है, लेकिन इसका आईयूपीएसी नेम क्या है? Ethane, ethane one two one two diamine, ये इसका आईयूपीएसी नेम है। You will use ethane one two diamine in the IUPAC nomenclature, मतलब ये जो इसका आईयूपीएसी नेम है लिगेंड का वही आप यूज करेंगे। अदरवाइज आप इथाइलिन डाइएमीन यूज करते हैं वो भी रॉन्ग नहीं है, वो भी रॉन्ग नहीं है। You will find in so many answers this name, जहां मैं टिक कर रहा हूं ये आपको मिलेगा। तो वैसे रूल ये है कि you have to write the IUPAC name, उसका आईयूपीएसी नेम आपको लिखना है, ठीक है। लेकिन ऑर्गेनिक लिगेंड्स बहुत सारे ऐसे हैं जिनके कॉमन नेम है, है ना, वो एज इट इज यूज हो रहे हैं, ठीक है। तो मैंने आपको क्या बताया, मैंने आपको ये बताया कि देर आर सम, मेरी बात को ध्यान से सुनना, there are some neutral ligands जिनके नाम किसने दे दिए, आईयूपीएसी ने दे दिए, हम उनसे छेड़छाड़ नहीं कर सकते। जैसे मैंने, मैं लिखता जाता हूं, आप मुझे नाम बताइए, बताइए
Aqua.
Aqua.
बताइए।
Amine.
Amine.
Amine, amine, never forget the double M, never forget the double M, create the difference with simple amine. ये जो ऑर्गेनिक वाला आपका एमीन फंक्शनल ग्रुप है ना, आर एन एच टू, ये आप सिंग-, सिंगल एम लिखते हैं, इसमें आप डबल एम लिख रहे हैं। ये आईयूपीएसी ने डिफरेंस क्रिएट कर दिया कि भाई ये हमारा एमीन अलग है, ठीक है, कोऑर्डिनेशन कंपाउंड वाला। ओके यस, इसका नाम बताओ,
Carbonyl.
Carbonyl.
Carbonate.
तो फिर इसका बताओ,
Sir nitrosyl.
नाइट्रोसिल, नाइट्रोसिल याद रखना भाई, याद, इसका कार्बोनिल तो इसका नाइट्रोसिल, कहाँ दिक्कत है, कहाँ दिक्कत है, नाइट्रोसिल। ओके चलो फिर आप भी क्या याद करोगे, इसका नाम बताओ, पीपीएस थ्री, पीपीएच थ्री बताओ, ये भी न्यूट्रल लिगेंड है बेचारा, क्या करें, न्यूट्रल लिगेंड, यस बताओ, किसी को भी नहीं पता, मैं बता देता हूं, याद रखना भूलना। अरे इसका मतलब हम अलग पेज में कर रहे हैं, ओके कोई बात नहीं, यस तो मैं बता देता हूं, आपने पी एच थ्री तो पढ़ा ही होगा, पी ब्लॉक में पढ़ा है ना, पी एच थ्री की स्ट्रक्चर क्या है बताना जरा, एच एच एच, इन एच को हम रिप्लेस कर देते हैं बेंजीन रिंग से, क्या लगाएँगे, P H P H P H, हो गया। फॉर्मूला क्या हो गया, ये हो गया पी पी एच थ्री। इसको क्या बोलेंगे, इसको बोलेंगे ट्राइफिनाइल फॉस्फीन। क्या बोलेंगे, इसका नाम लिख लो इस लिगेंड का, ट्राइफिनाइल फॉस्फीन। फॉस्फीन तो है ही ना, इसको फॉस्फीन बोलते हैं पी एच थ्री को। तो ये ट्राइफिनाइल डेरिवेटिव है किसका, फॉस्फीन का। इस लिगेंड का नाम लिख लो, बड़ा ही इंपॉर्टेंट है, पी पी एच थ्री, ठीक है। ये न्यूट्रल लिगेंड है और इसको C O, N O, H two O और एमीन उनकी लिस्ट में इंक्लूड कर लो। ये आपका ट्राइफिनाइल फॉस्फीन है, इसको ऐसे ही लिखते हैं, ऐसे ही लिखते हैं। सो नेवर फॉरगेट, ये तो इंपॉर्टेंट लिगेंड को लिख ही लो और उसको मत भूलो कि ई को हम ओ से रिप्लेस करेंगे केवल और केवल किस केस में, बताना जरा, हम्म बताओ, ई को ओ से रिप्लेस किस केस में करेंगे?
बताओ।
Anionic ligand.
Anionic, only on anionic ligand के केस में, ठीक है। न्यूट्रल लिगेंड के नाम जो हैं वो न्यूट्रल लिगेंड के कुछ न्यूट्रल लिगेंड्स के नाम आईयूपीएसी ने दे दिए हमें, वो हमें यूज लेने हैं। ऑर्गेनिक लिगेंड्स के नाम आपको वैसे ही लिखने हैं जो उस कंपाउंड का नाम है। ये तीन तरह के आपको लिगेंड देखने को मिलेंगे, समझ लो, ठीक है, है ना। तो न्यूट्रल लिगेंड का हो गया और एनायनिक लिगेंड का हो गया। ऑर्गेनिक लिगेंड हमारे सामने आते रहेंगे तो हम उनका नेमिंग करते रहेंगे। सिंपल है, वो मैंने बता दिया। जैसे बेंजीन आ गया तो बेंजीन लिखेंगे, पिरिडीन आ गया तो पिरिडीन लिखेंगे, डाइपिरिडीन आ गया तो डाइपिरिडीन लिखेंगे, है ना। जो आ गया वही लिख, इथाइलिन डाइअमीन आ गया तो इथाइलिन डाइअमीन लिखेंगे या उसका आईयूपीएसी नेम लिखेंगे, ethane one two diamine, no problem at all, ठीक है। हम लोग सिर्फ लिगेंड की बात कर रहे हैं, देखो मेटल की बात नहीं कर रहे हैं हम, लिगेंड की जो राइटिंग है उसकी बात कर रहे हैं। और लिगेंड की राइटिंग से related I have one example, you will just, uh, uh, क्या बोलते हैं उसका नाम आप मुझे लिख करके बताओगे। यस यस, उसका, क्योंकि हम हर एग्जाम्पल से एक नया रूल सीख रहे हैं, इसलिए, इसलिए आपको नाम इसका फटाफट लिख के बताना है जल्दी से। अब यहाँ आपको दिक्कत आ गई, यहाँ एक से ज्यादा लिगेंड है, बता दो जरा, एक से ज्यादा लिगेंड है कि नहीं है? हम्म
Sir triamine
हम्म
triamine aqua chloride chromium.
हम्म Chlorido, chlorido, just speak, uh, uh, yes, it's a it's chlorido, okay okay. Hmm तो पहले कैटायन का नाम लिखें। कैटायन हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है, कोई बात नहीं। कोऑर्डिनेशन एंटिटी के नाम में पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं, यस। और कोऑर्डिनेशन एंटिटी के पूरे नाम में कहीं भी स्पेस नहीं रखते हैं, वेरी गुड, ये हमारे रूल है। अब हमें क्या हो गया, पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं, लेकिन कौन से लिगेंड का लिखें भाई? लिगेंड तो हमारे पास तीन है, तीन तरह के हैं। तो फिर आईयूपीएसी ने ये कहा कि भाई घबराना नहीं है, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कर दो बोल करके। बात समझ में आ गई? तो जहाँ भी आपको पता है, जहाँ भी टाई होता है वहाँ अल्फाबेटिकल ऑर्डर को ले आती है आईयूपीएसी बीच में, यहाँ पर भी वही है। तो अल्फाबेटिकल ऑर्डर में क्या किसको लिखोगे? एक्वा या एमीन, बताओ जरा किसको लिखोगे?
Sir triamine.
यस, आप लिखेंगे ट्राई। ट्राई क्यों बोल करके, ये खुद तीन है भाई, तीन है तो ट्राई लिखेंगे, यस, ट्राई एमीन, ये हो गया पहला लिगेंड। अब एक्वा लिखें या क्लोरिडो लिखें, बताओ? एक्वा, अब क्या लिखें? क्लोरिडो। देखो मैं कहीं भी स्पेस नहीं दे रहा हूं, ठीक है। अब, अब क्या लिखें भाई, क्रोमियम लिखें या क्या लिखें बताओ जरा, या क्रोमेट लिखें बताओ?
Chromium sir.
Chromium, क्रोम, क्रोमेट भी लिखेंगे एक जगह, वो हमारा रूल है, उसको याद करेंगे हम अभी अभी, लेकिन यहाँ पर क्रोमियम लिखेंगे, ठीक है। वो कब लिखेंगे मैं, मैं बताऊँगा आपको। ऑक्सीडेशन स्टेट बताओ।
बता भी दो। ऑक्सीडेशन स्टेट कैलकुलेट करने में बहुत टाइम लग गया, ये तो बात बिल्कुल भी सही नहीं है।
थ्री होगा।
Very good, very good, we were expecting this answer but unfortunately this is wrong. 3 कैसे होगा? देखो, देखो एक बात बहुत सिंपल सी है, सोल्ट में एक जो भी सोल्ट होता है ना, उसमें जितना पॉजिटिव होता है उतना ही निगेटिव होता है। सोल्ट हमेशा न्यूट्रल होता है, जितना पॉजिटिव उतना ही निगेटिव। अब आप पॉजिटिव का आपको निकालना है तो निगेटिव कितना है, अभी बात करते हैं निगेटिव कितना हो रहा है। निगेटिव हो रहा है दो, तो हमारे पास सी एल माइनस है, राइट, अंदर है, बाहर एक SO4 टू माइनस है। SO4 पे चार्ज आपको पता है ना, SO4 टू माइनस कैसे पता रहेगा, ये लो एच टू एस ओ फोर होता है तो दो हाइड्रोजन हटा देंगे तो SO4 टू माइनस आएगा कि नहीं आएगा, राइट। तो SO4 टू माइनस, तो नेगेटिव के दो माइनस यहाँ है और दो माइनस यहाँ है, टोटल हो गई चार माइनस। अब उस चार माइनस को सेटिस्फाई कौन कर रहा है, देखते हैं H2 कर रहा है क्या, नहीं कर रहा भाई, ये तो बेचारा न्यूट्रल है। NH3 ये भी न्यूट्रल है, इसका मतलब उस चार माइनस, वो चार माइनस किसके, किससे सेटिस्फाई हो रहा है, क्रोमियम से। इसका मतलब क्रोमियम का प्लस फोर ऑक्सीडेशन स्टेट है, है कि नहीं, हुआ कि नहीं हुआ, बताना जरा।
Yes sir.
हो गया। अब मुझे एक चीज और बता दो, कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे क्या चार्ज है यहाँ पर, कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे क्या चार्ज है बता दो।
Sir two plus two.
Plus two.
Plus two, plus two, बात आपको समझ में आ गई है। लेते हैं अगला एग्जाम्पल, आपको आखिर, आ, देखने को मिलेगा कि हो क्या रहा है। यस, तो ये हो गया। ओके, अब हम लोग क्या करते हैं कि कुछ और ऐसे एग्जाम्पल लेते हैं जिनमें आपके जो, आ, लिगेंड हैं वो थोड़े से चेंज हो रखे हैं। यस, हम, हम सारी लिगेंड से राइटिंग कर रहे हैं। लिगेंड आपने इस, इस एग्जाम्पल में क्या सीखा, अल्फाबेटिकल ऑर्डर, है ना, लिखते जाओ आप लोग, अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करते हैं when there are more than one टाइप ऑफ।
इस नाम कंप्लीट तो कर दो।
हाँ, यस यस यस, तो ये हुआ 4 और एक स्पेस देंगे और आप लिखेंगे सल्फेट।
फोर सल्फेट।
इसको आप सल्फेटो नहीं कर देंगे, ये लिगेंड नहीं है बेचारे, तो वो जो प्लस टू चार्ज है ना उसको सेटिस्फाई करने के लिए कहीं से आया हुआ है, ठीक है, तो ये सल्फेट है। ओके, हो गया, इसका नाम हो गया। अब चलते हैं आगे, लिगेंड से रिलेटेड एक ना एक रूल और हमें सीखना है, है ना, दो रूल सीखने बेसिकली। अभी देख लेते हैं, क्रोमियम का ही लेते हैं, आप भी क्या याद करोगे, क्रोमियम ये लो, इसमें आपको नाम लिखना है। नाम में आपको करना वही है, देखो सबसे पहले पॉजिटिव पार्ट, अब आप जानते हो पॉजिटिव पार्ट तो ये हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी है क्योंकि हमने इसको पहले लिखा है, ठीक है, तो कोऑर्डिनेशन एंटिटी पॉजिटिव पार्ट है, ये NO2 ये नेगेटिव पार्ट है। कोऑर्डिनेशन एंटिटी का नाम पहले लिखेंगे। कोऑर्डिनेशन एंटिटी में पहले किसका नाम लिखते हैं जरा बताना,
सर क्लोरिडो का लिखेंगे इसमें।
नहीं, पहले लिगेंड का नाम लिखते हैं, राइट, ये याद रखो। लिगेंड में अल्फाबेटिकल ऑर्डर होगा, अल्फाबेटिकल ऑर्डर में कौन आ जाएगा बताना जरा, क्लोरिडो, राइट।
क्लोरिडो आएगा सर, वही तो बोला था।
क्लोरिडो।
आप क्या लिखेंगे, डाई, डाइक्लोरिडो। इसमें कोई दिक्कत नहीं है ना, बताना जरा, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, डाइक्लोरिडो हो गया।
नो।
अब डाइक्लोरिडो होने के बाद दूसरा लिगेंड कौन सा है हमारा, उसको पहचानो जरा।
Sir bis ethylene diamine.
पहचानो।
Ethylene diamine.
हाँ तो मैं क्या लिखूं, इसका भी नंबर दो है, तो मैं क्या लिखूं, डाई, डाई, आ, आ, डाई और फिर ethane, ethane, ethane one two one two diamine, ये लिखूं क्या मैं, बताना जरा।
Bis. No sir.
फिर क्या करें, कैसे लिखें इसको,
Sir ethane one two diamine को ब्रैकेट में लिख के डाई की जगह बिस कर दो।
डाई की जगह बिस करेंगे। क्यों भाई, क्या, क्या ये क्या रीजन हुआ भाई, बाकी लोगों को समझ में आएगा, प्लीज हेल्प अस।
सर क्योंकि इसके अंदर एक डाई ऑलरेडी है तो हम डाई नहीं लिखेंगे और जो पूरा है उसको ब्रैकेट में बंद करेंगे।
हाँ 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 हाँ, सुन लो भाई सारे के सारे, the next rule related to the ligand, you do not have to write the rule, you have to learn the rule through the example. Okay, तो what's the next rule? If there is already di, the, the, uh, word like di, tri, tetra in the name of ligand, di, tri, tetra, these words are already there in the name of ligand, then you will not use di, tri, tetra to mention number of such ligands. इस तरह के लिगेंड का नंबर मेंशन करने के लिए you will not use di, tri, tetra, you will use a different numbering, uh, uh, type of numbering, that is bis, bis, tris, tris four tri, tris four three, bis four two, bis, tris, tetrakis, tetrakis, pentakis. ठीक है, तो ये किसके लिए, चार पांच ये जो होंगे ना उनके लिए आप लोग इस तरह से यूज लेंगे। You will not use di, tri, tetra, you will use bis, tris, tetrakis. बात समझ में आ गई? तो अब रूल क्या है, रूल ये है कि जिस लिगेंड के नाम में ऑलरेडी, समझ लो सुन लो, है ना, ऑलरेडी डाई ट्राई टेट्रा आ गया, उसका नंबर मेंशन करने के लिए आप डाई या ट्राई टेट्रा यूज नहीं करेंगे। यहाँ पर we will not write di, what we will write, just see here, I am doing this example bis, आप लगाएँगे ब्रैकेट। हमेशा ध्यान रखिए ऑर्गेनिक लिगेंड्स के जो नाम है, if it is more than one then maximum it is mentioned in the bracket. Okay, bis, अब आप इसका आईयूपीएसी नाम लिखेंगे, इथाइलिन डाइअमीन नहीं लिखेंगे, though it is, uh, you will find it, it is very common in the books, ethylene diamine, okay, but you will write IUPAC name of the ligand only. And what is the IUPAC name? It is ethane, ethane, then, uh, hyphen, then 1, then comma 2, hyphen diamine, ethane 1 2 diamine. You will close the bracket, हो गया। अब आप लिखेंगे क्रोमियम, क्रोमियम है ना ये तो, क्रोमियम, क्रोमियम लिखेंगे और क्रोमियम के बाद ऑक्सीडेशन स्टेट मुझे जल्दी से बता दो, प्लस थ्री हो गया होगा शायद, दो तो क्लोरीन है, और NO2 पे क्या चार्ज है भाई, NO2 पे क्या चार्ज है, यस NO2 पे बेचारे पे माइनस वन चार्ज है, ठीक है, तो ये हो गया प्लस थ्री। अब आगे क्या लिखूं भाई, स्पेस देकर के बता देना जरा, ये नाइट्रेट है या नाइट्राइट है, क्या है?
नाइट
हाँ, एक तो होता है NO3 माइनस, एक होता है NO2 माइनस, इनमें से एक नाइट्रेट है एक नाइट्राइट है, बता दो फटाफट कौन सा कौन सा है।
NO three minus nitrate है।
ये नाइट्रेट है, ये नाइट्रेट है। अब आपका जो बच गया वो नाइट्राइट हो गया, तो वहाँ तो NO2 है, इसका मतलब ये नाइट्राइट है। आप लिखेंगे स्पेस देकर के नाइट्राइट। समझ में आया या नहीं आया बताओ जरा। हम्म,
सर ये डाइक्लोराइडो क्यों?
डाइक्लोराइडो इसलिए लिखा क्योंकि क्लोरीन का नंबर दो है, तो उसको मेंशन करना पड़ेगा कितना क्लोरीन है। अब आप कहेंगे कि सर एनायन और कैटायन का नंबर मेंशन नहीं करते हैं, लेकिन यहाँ पर ये एनायन का रोल प्ले नहीं कर रहा, it is playing, it is acting as ligand, ligand का नंबर हमेशा मेंशन करते हैं। बात समझ में आ गई? यदि स्क्वायर ब्रेक, हाँ, स्क्वायर ब्रैकेट से बाहर यदि Cl2 होता तो हम इसको डाइक्लोरिडो नहीं लिखते, क्योंकि ये जो रूल है, कौन सा rule?
यस।
E will be replaced by O, this is exclusively for anionic ligand, not counter ions. तो यदि स्क्वायर ब्रैकेट के बाहर है, you will write always chloride and you will not mention its number. ये हमारा सबसे पहला रूल है कि सोल्ट में, सोल्ट में कैटायन और एनायन कितने भी हो, आप उसका नंबर नहीं लिखेंगे बस। जैसे आप इसका लिखेंगे Na2O, इसको आप सोडियम ऑक्साइड लिखते हो, आप इसको सोडियम ऑक्साइड, आप डाई सोडियम ऑक्साइड तो नहीं लिखते ना। तो कभी भी सोल्ट में आईयूपीएसी ने कह दिया भाई कैटायन और एनायन का नंबर मेंशन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि it will, the formula becomes through the charges of these ions, है ना। आप सोडियम और ऑक्साइड को मिलाकर के जो फॉर्मूला बनाओगे ना, वो यही फॉर्मूला आएगा। और ये क्लास आप, ये बात आप क्लास नाइन में सीख चुके हो कि एनायन को कंबाइन करके फॉर्मूला कैसे बनाते हैं, राइट? ओके, इसलिए उन्होंने कहा कि आप डाई ट्राई ये ऑर्गेनिक में जो करते हैं ना कि डाई क्लोरिडो लगा हुआ है वन पे फाइव पे, वो बताने की जरूरत नहीं है, यहाँ ऑटोमेटिक है, अंडरस्टैंडिंग है। ओके, और कोई डाउट है इस नाम में बता दो जरा। आपने एक नया रूल सीख लिया, If there is di, tri, tetra already in the name of any ligand, then you will not use di, tri, tetra to mention its number. You will use a different, uh, type of, uh, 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 numbering system, that is bis, tris, tetrakis, instead of di, tri and tet-, uh, tetra, right? तो ये एक नेक्स्ट रूल था। अब एक नेक्स्ट रूल और ले रहे हैं, लिगेंड से रिलेटेड हम लोग बात कर रहे हैं। आप लोग हैं, आ, आ, हमारी जो ऑनलाइन क्लास है उसमें, and we are just writing all the examples, uh, related to ligand, and the next example through which we will learn the naming of ligand is before you. Please just look at here. NH3, NH3 हमें लेना है, कितना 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 कितना, तीन ले लेते हैं, यस, एक Cl ले लेते हैं और एक ले लेते हैं, अभी स्क्वायर ब्रैकेट बंद नहीं करेंगे, एक लेते हैं हम NO2, यस NO2, और एक ले लेते हैं, ब्रैकेट बंद कर देते हैं, दो हो गया, ठीक है, हम इसको इतना ही छोड़ देते हैं। बताओ फटाफट नाम बताओ इसका, यस जल्दी से बिना देर किए। पहले आपको लिगेंड लिखना है, बता दो कौन सा लिखें।
हम्म, कौन सा लिगेंड लिखें भाई बता दो।
एमीन,
एमीन लिखेंगे।
ट्राई।
ट्राइअमीन।
हाँ, ये एमीन ए से स्टार्ट हो रहा है, क्लोरीन सी से स्टार्ट हो रहा है, नाइट्रेटो ये एन से स्टार्ट हो रहा है। हम सबसे पहले, अ, अल्फाबेटिकल ऑर्डर फॉलो करेंगे because there are more than one type of ligand. Alphabetical order में एमीन पहले आएगा, एमीन का नंबर है थ्री, तो ये हो गया हमारा ट्राई, ट्राई और it is ammine with double M, tri amine. अब किसका नंबर आएगा? क्लोरीन का नंबर आएगा। क्लोरिडो ये एक निगेटिव आयनिक या एनायनिक लिगेंड है, एनायनिक लिगेंड में ई ओ से रिप्लेस हो जाता है, क्लोराइड बन जाएगा क्लोरिडो। आप लिखेंगे क्लोरिडो। हो गया इतना काम। अब आपका थर्ड नंबर का लिगेंड आ रहा है नाइट्रेटो, कैसे मेंशन करेंगे इसको बता दो जरा। यस, क्योंकि ये एम्बिडेंटेट लिगेंड है and when ambidentate ligand it can use its either of the donor atom to form the coordination bond with the metal. Yes, and it is our ambidentate ligand NO2. Yes, जरा बताना मुझे आपको कैसे पता चलेगा कि यहाँ डोनर एटम कौन सा है, क्योंकि डोनर एटम चेंज होते ही इनके राइटिंग का तरीका बदल जाता है। आपने देखा है ना, नाइट्रीटो एन नाइट्रीटो ओ लिखना पड़ता है आपको। In case of ambidentate ligand you have to mention, you have to mention the donor atom. हमेशा ध्यान रखना, ये हमारा अगला रूल है। In case of ambidentate ligand donor atom must be mentioned in the name. ये हमारा अगला रूल है। बताओ फटाफट कैसे पता चलेगा आपको। अब इसका पता लगाने का कोई ट्रिक नहीं है, इसका एक ही इलाज है। ये जो आपका N, if it is N, N is written towards the metal, if N is written towards the metal then donor atom is N. And what we, what will you write? You will write nitrito, बताना जरा क्या लिखोगे, नाइट्रीटो एन। ये हो गया, ये लिगेंड हो गया। अब क्या नाम है भाई, अब आपका प्लेटिनम है, मैं लिख देता हूँ प्लेटिनम। आप मुझे बताएँगे ऑक्सीडेशन स्टेट, जल्दी से फटाफट नाम लिखते जाओ। ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई इसकी सेकंड और हमने लिख दिया टू रोमन नंबर में, ये हो गया इसका नाम। देखो कहीं भी स्पेस नहीं है, यदि वो कहीं है तो इट्स, uh, माई फॉल्ट, लेकिन रूल ये है कि आईयूपीएसी nomenclature में कोऑर्डिनेशन एंटिटी के नाम में कहीं स्पेस नहीं होता है, इसमें कहीं स्पेस नहीं होना चाहिए। यस, अब, अब देख लो जरा, यदि इसका नाम कोई ये कर दे, इसका अब आप क्या हुआ, यस प्लीज,
सर वो नाइट्रेटो है ना? सर नाइट्रेटो होगा ना?
क्या होगा
ब्रैकेट में सर।
ब्रैकेट में स्पेस।
सर नाइट्रेटो होगा ना, आपने नाइट्रियो लिखा है।
अच्छा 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 अच्छा, nitrito, yes, thank you, thank you for reading carefully on the screen. Okay, yes.
नाइट्रेटो एन, ठीक है। चलते हैं आगे, मैं आपको देता हूँ अलग से एक कॉम्प्लेक्स, आप फिर से लिखेंगे उसका नाम और मुझे बताएँगे फटाफट। ये मैंने आपको दे दिया, ज्यादा मुश्किल नहीं है। ये आपका थ्री हो गया, ठीक है। हम्म, चलो भाई, करना क्या है, कुछ तो करना है। इसमें आपको लिगेंड दे देते हैं, कुछ भी ओ एक्स दे देते हैं और आपको दे देते हैं O N O. This time I am writing this, uh, complex like this. अब आपको नाम लिखना है फटाफट जल्दी से।
Tricarbonyl hydroxy nitrato O platinum.
hmm Yes, very good. सबसे पहले देख लेते हैं ligand. There are more than one type of ligand, we have to follow the alphabetical order. Carbonyl, ये हाइड्रोक्सीडो एच और ये नाइट्रेटो एन। ओके, सबसे पहले ट्राई कार्बोनिल, कोई बात नहीं है, यस, ट्राई कार्बोनिल हो गया। उसके बाद में किसका नंबर आएगा बताना जरा।
Hydroxy.
अब OH क्या है, निगेटिव एनायनिक लिगेंड है क्या, बताना जरा।
Yes sir.
तो फिर इसको क्या लिखेंगे,
Hydroxido.
Hydroxido. It will be written as hydroxido because जितने भी, जितने भी एनायनिक लिगेंड है उनके लास्ट में या तो I D E आता है, जैसे chloride, bromide, sulphide, fluoride, hydroxide, oxide, I D E है ना। कुछ में आता है I T E जैसे सल्फाइट, ठीक है। कुछ में आता है ए टी ई जैसे सल्फेट, नाइट्रेट, ठीक है। तो जिसमें ए टी आता है वो हो जाता है A T O, I T आ जाता है वो हो जाता है I T O, I D E हो जाता है I D O, तो क्लोराइड हो जाएगा क्लोरिडो, सल्फाइट हो जाएगा सल्फीटो, सल्फेट हो जाएगा सल्फेटो। बात को समझो, the last E of the anionic ligand will be replaced by O, not all ligand, only for exclusive rule for anionic ligand, ठीक है। चलते हैं आगे, ट्राई कार्बोनिल आगे, हाइड्रोक्सीडो, हाइड्रोक्सीडो, ठीक है। आगे ब्रैकेट में देना पड़ेगा हमें और हमें लिखेंगे नाइट्रीटो, नाइट्रीटो ऑक्सीजन ओ, अच्छा यहाँ स्मॉल ब्रैकेट, उसके बाद में वापस हमारा आ गया प्लेटिनम, प्लेटिनम ऑक्सीडेशन स्टेट वो की वही है, ये लो। आपने एक और रूल सीख लिया, that is how to mention the ambidentate ligand in the name. अब आपने क्या क्या सीख लिया जरा देख लेते हैं, रिकेप लेते हैं। ये जो एग्जांपल है ये आपको सिखा रहा है how to mention the ambidentate ligand, है ना। Three cases will be there of C N, S C N and N O two. Okay, yes. इस एग्जांपल में आपने सीखा if, uh, the, uh, the, the di tri tetra already there is the in, in the name of ligand, then you will use a different type of, uh, numbering system, that is bis tris tetrakis for such ligand like ethylene diamine, ethane 1,2 diamine, di word is also there, you will write bis and the name of organic ligand you will place in the bracket. Bracket जब भी आप bis tris tetrakis का nomenclature use लेंगे, bis tris tetrakis जब भी लिखेंगे उस लिगेंड को हमेशा ब्रैकेट में लिखेंगे। प्लीज जस्ट, uh, राइट इट। इसमें आपने क्या एग्जांपल सीखा? इसमें आपने सीखा if more than one type of ligand you have to follow the alphabetical order, है ना। ये आपका एम्बिडेंटेट लिगेंड का है। और यहाँ आपने क्या सीखा, ये एक्चुअल में अलग शीट है, ये अलग शीट है, हम कहीं और चल रहे हैं, कोई बात नहीं, आपको काफी कुछ पता चल चुका है। हम अब अगले, अ, उसकी तरफ चले जाते हैं और अब हम, अ, कुछ हमारे पास, अ, एग्जाम्पल्स हैं जिनमें हम लोग मेटल का जो नाम है वो देखेंगे भाई कैसा लिखा जाता है। मेटल के नाम में भी क्या कोई चक्कर है क्या? हाँ है तो सही, बहुत गजब का चक्कर है। ठीक है, चलो भाई आपके सामने ही एक, आ, लेते हैं नाम, आप लिखेंगे उसको नाम, नाम देंगे आप उसको, यस यू विल जस्ट, ये हमारे पास एक कॉम्प्लेक्स है, आप इसका लिखेंगे नाम, वो भी जल्दी से बिना देर किए, लेकिन आप लिख नहीं पाएँगे, पहले मेरी बात समझ लीजिए, मैं क्या बताता हूं आपको उसको समझ लीजिए, ठीक है, है ना, बाद में आप एग्जांपल सोल्व कीजिएगा। ये एक डिफरेंट टाइप का एग्जांपल है जिसमें बात समझ लीजिए, जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी है, coordination entity is negatively charged. बता दो सही बात है कि नहीं है। यहाँ पर हमारे पास पॉजिटिव आयन तो ये रहा Hg, और ये हमारा जो कोऑर्डिनेशन एंटिटी है दैट इज नेगेटिव, क्योंकि ये बाद में लिखा है ना हमने। हमेशा ध्यान रखना, सोल्ट में पहले कैटायन को लिखते हैं, बाद में एनायन को लिखते हैं। अभी हमने कोऑर्डिनेशन एंटिटी बाद में लिखी है, है ना, तो ये निगेटिव एंटिटी है। बात समझ में आ गई आई कि नहीं आई बताना जरा। और Hg पर जनरली प्लस वन चार्ज रहता है, इसका मतलब इसमें माइनस वन चार्ज है, ठीक है। हमेशा ध्यान रखना, इफ कोऑर्डिनेशन एंटिटी, अ, मतलब बाद में लिखी हुई है तो वो निगेटिवली चार्ज है। निगेटिवली चार्ज कोऑर्डिनेशन एंटिटी होते ही उसको, उसमें मेटल के राइटिंग के रूल्स बदल जाते हैं। मेटल के राइटिंग के रूल्स क्या हो जाते हैं बताना जरा, बता भी दो। मेटल के राइटिंग के रूल्स क्या हो जाते हैं, बदल जाते हैं। और क्या बदल जाते हैं, कैसे बदल जाते हैं, ये मैं आपको बताऊंगा। इसका नाम लिख करके, ये जो सबसे पहले कैटायन का, देखो रूल वही रहेगा, सबसे पहले कैटायन का नाम लिखेंगे। कैटायन का नाम बताओ मुझे आप, बस प्लीज हेल्प मी, कैटायन का नाम बता दो फटाफट।
Sir S C N.
नहीं, मुझे पहले कैटायन का नाम बताओ, क्योंकि पहले तो कैटायन लिखेंगे ना।
कैटायन कौन है यहाँ पर?
मर्क्यूरी।
मर्क्यूरी। मर्क्यूरी, तो हम मर्क्यूरी को मर्क्यूरी लिखेंगे, हमारे पास और कोई नाम नहीं है इसका, मर्क्यूरी। ये कैटायन का नाम हो गया, हो गया, ठीक है। अब हम स्पेस देंगे और निगेटिव का नाम लिखेंगे, निगेटिव पार्ट का। निगेटिव पार्ट हमारा कोऑर्डिनेशन एंटिटी है। अब कोऑर्डिनेशन एंटिटी के लिखने के रूल हमारे बिल्कुल फिक्स हैं। क्या है? सबसे पहले हम लिगेंड को लिखते हैं। तो लिगेंड क्या है जरा बता दो मुझे, जरा बता दो लिगेंड क्या है। हम्म, यस, ये हमारा एम्बिडेंटेंट लिगेंड है। मैं आपको वापस बता देता हूं, आपको NO2, SCN और CN, ये तीन एम्बिडेंटेंट लिगेंड है। जब भी आपको ये तीन कहीं मिल जाए किसी फॉर्मूले में तो अवेयर हो जाइए, डोनर एटम के साथ आप इनका नाम लिखेंगे। NO2 का मैंने बता दिया, डोनर एटम ऑक्सीजन होता है, है ना, मेटल की तरफ ऑक्सीजन होता है। You will write nitrito O. If NO2 is there towards the metal ion, you will write nitrito N. ये हो गया, इसकी कहानी खत्म। SCN पे माइनस वन चार्ज होता है, CN पे माइनस वन चार्ज होता है, NO2 पे माइनस वन चार्ज होता है। SCN को आप लिखेंगे थायोसाइनेटो N और थायोसाइनेटो S, क्योंकि इसमें दो डोनर एटम है, either S will bind with the metal और nitrogen will act as, as donor atom. In, in both the cases you will write thiocyanato. Thiocyanato, you can mention here thiocyanato, but thiocyanato before, uh, after writing thiocyanato you have to mention the donor atom like thiocyanato S और thiocyanato N. बात समझ में आ गई? साइनिडो में भी आप यही कर सकते हैं, आप या सीधा लिख सकते हैं आइसोसाइनिडो या साइनिडो, CN, आइसोसाइनिडो या साइनिडो। इसमें भी आप आइसोथायोसाइनेटो भी लिख सकते हैं या साइनेटो भी लिख सकते हैं, ठीक है। But more correct as per IUPAC name you will write thiocyanato in both the cases of SCN, but you will mention the donor atom as well. समझ में आया या नहीं आया बता दो। अब लिगेंड इसमें एक ही है, SCN कितना है भाई, लिगेंड कितने हैं बताना जरा, बता भी दो लिगेंड कितने हैं, चार हैं क्या? आप एक स्पेस के बाद लिखेंगे टेट्रा। SCN देख लो चार है। आगे चलें क्या, बताओ जरा, कहीं से कोई आवाज नहीं आ रही। ओके, तो टेट्रा आपने लिखा। अब टेट्रा लिखने के बाद में आपको ब्रैकेट लगा करके एम्बिडेंटेंट लिगेंड लिखना है। वो आप कैसे लिखेंगे, ये थायोसाइनेटो है, मेटल की तरफ एस है, आप लिखेंगे थायो Cyanato S, bracket कर देंगे बंद। This is the actual method of, uh, uh, writing the ambidentate ligand, ठीक है, ये हो गया। अब आपको लिखना है मेटल, भाई लिगेंड तो एक ही तरह का है, थायोसाइनेटो हमने मेंशन कर दिया, टेट्रा लगा दिया, अब मेटल मेटल बचा। अब जो रूल है वो अब है, please please just concentrate on the screen. When the coordination entity is negatively charged, समझ लो जरा, when the coordination entity is negatively charged, then you will, then you will add a suffix in the name of metal. ये लो, पहली बार मेटल के नाम में हम लोग ऐड कर रहे हैं कुछ सफिक्स ऐड करेंगे क्या, A T E, A T E to the Latin name, to the Latin name of, Latin name of metal. इस रूल को लिख लो चाहो तो। When coordination entity is negatively charged, suffix at will be added to the Latin name of the metal. लिख लो, बात समझ में आई कि नहीं आई? Coordination entity is negatively charged, then suffix ate will be added to the Latin name of the metal. Latin name of the metal, यानी कि मेटल के लेटिन नेम में ऐड करेंगे। गलती से भी मेटल का जो कॉमन नेम है जैसे, है ना, उसमें ऐड मत कर देना, आप लेटिन नेम में ऐड करना है, ठीक है। अभी देख लेते हैं किस मेटल को क्या बोलेंगे, और उसके बाद हम फटाफट ये जो हमारी जो स्टोरी है nomenclature की, ये almost it is, uh, near by closure, ये बहुत पास में आ गए हैं हम लोग, है ना। मैक्सिमम जो रूल्स हैं वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड, है ना। इसके बाद में आपको करना क्या है वो मैं बताऊँगा, लेकिन इससे पहले ये हमारा जो मेटल वाला पार्ट है ना, इसको खत्म कर लेते हैं। आपने रूल लिख लिया, समझ लिया कि नहीं समझा, बताना जरा। मेटल में कौन सा सफिक्स ऐड करोगे बताओ जरा।
A T E.
Eight
A T E, और वो भी किसमें, मेटल के लेटिन नेम में या किसमें, कॉमन नेम में?
लैटिन नेम है।
लेटिन नेम में।
Latin
दो, दो चीज याद रखना, सफिक्स ए टी ई वो भी लेटिन नेम में, और कब, जब कोऑर्डिनेशन एंटिटी हमारी क्या हो, बताना जरा। ये रूल कब स्टार्ट होता है?
नेगेटिव।
Yes, this rule is, this rule will come in force when the coordination entity is negative only. जब वो नेगेटिव होगी तभी आप ये रूल लाएँगे, अदरवाइज आप ये रूल नहीं लाएँगे। अब आपको मेटल का नाम लिखना है, कोबाल्ट को क्या लिखेंगे मैं बता देता हूँ आपको, मैं बता देता हूँ, आई विल राइट कोबाल्ट का नाम तो कोबाल्ट ही है भाई, लेटिन नेम भी यही है बेचारे का, ठीक है। तो कोबाल्ट के लिए क्या लिखेंगे आप बताओ जरा। कोबाल्ट के लिए आप लिखेंगे, सीओ को आप लिखेंगे कोबाल्टेट, कोबाल्टेट, ठीक है। अब लिस्ट फटाफट लिखते जाओ। कॉपर को क्या लिखेंगे, क्यूप्रेट, ले लो भाई, लिस्ट फटाफट लिखते जाओ, है ना। निकिल को क्या लिखेंगे, निकिल को क्या लिखेंगे, निकिलेट, है ना, निकिलेट।
निकिलेट लिखते जाओ। उसके बाद आप जिंक को क्या लिखेंगे बताओ जरा, जिंकेट, जिंकेट, ठीक है, लिखते जाओ। उसके बाद में एल्यूमिनियम को क्या लिखोगे बता सकते हो क्या? लिखते जाओ भाई, ये लिखने हैं आपको। एल्यूमिनेट, एल्यूमिनेट लिखते जाओ। क्रोमियम को क्या लिखोगे बता दो जरा, क्रोमेट लिखते जाओ, ठीक है, हो गया। मैंगनीज को क्या लिखोगे बताओ जरा, मैंगनेट। इसमें किसी को डाउट है क्या बताना जरा, <clears throat> बता भी दो। इसमें किसी को डाउट है क्या बताओ जरा।
No sir.
इतना लिख लिया। अब इसमें डाउट वाली बात बताऊं कहाँ है, मैं बताता हूं। आयरन को क्या लिखोगे ये बताओ तुम तो, बताओ आयरन को क्या लिखोगे?
फेरेट।
फेरेट। आयरनेट मत लिख देना, वो इसका कॉमन नेम है बेचारे का, फेरेट। इसका आयु जो लेटिन नेम है वो है फेरम। बात को समझो, हमने अभी रूल में क्या, क्या बताया था मैंने रूल में, रूल में आपको ये बताया था कि जो एट लगाना है वो इसके लेटिन नेम में लगाना है, तो आप आयरनेट मत कर देना गलती से भी, वो हो, ये हो, होगा आपका फेरम में लगेगा और ये हो जाएगा फेरेट, ठीक है। जब आपको इतना पता चल ही गया तो आप मुझे एजी का बताएंगे। एजी को क्या लिखेंगे बता भी दो, एजी को क्या लिखेंगे? एजी का लेटिन नेम क्या है? एजी का लेटिन नेम है आपका, बताओ जरा, सिल्वर है क्या? सिल्वर तो बेचारे का कॉमन नेम है।
Sir argentum argentum.
Argentum, argentum is the Latin name and you will write argentate. What you will write? You will write argentate. इतनी बात समझ में आ गई है ना? अब आपको बात पकड़ में आ गई होगी कि हो क्या रहा है। गोल्ड को क्या लिखोगे बताओ जरा, निगेटिव एंटिटी में है तो ओरेट, ओरेट, ओरम है ना, गोल्ड का लेटिन नेम क्या है? ओरम, है ना। तो ये सारी चीजें हैं। देखो प्लेटिनम को क्या लिखोगे? प्लेटिनेट, है ना। एसएन को क्या लिखोगे ये बताओ, एसएन का कॉमन नेम क्या है? टिन। इसको क्या लिखोगे? टिनेट। हम्म? क्या लिखोगे बताओ? इसको लिखोगे आप स्टेनेट, स्टेनेट, स्टेनेट लिख लो, डबल एन वाला स्टेनेट, ठीक है, है ना।
टैनिक।
तो ये आपने एक नया रूल सीखा, वो क्या है? वो रूल ये कहता है कि when the metal, when the coordination entity is the negative ion, you will add a suffix ate in the name of metal, okay, in the Latin name of metal, okay. तो बाकियों के तो क्या है कि लेटिन नेम ही आ रहे हैं, ठीक है, कईयों के कॉमन नेम अलग है और लेटिन नेम अलग है, लेकिन सिंबल तो सबके लेटिन नेम से ही आए हैं, ठीक है। तो कईयों का तो सेम है, है ना, जिंक को जिंक से ही जानते हैं और जिंक इसका लेटिन नेम है, लेकिन आयरन में चक्कर हो गया, आयरन में हम इसको बोलते हैं, आ, आयरन और लेटिन नेम इसका फेरम, तो वहां लिखेंगे फेरेट, ठीक है। अब यहाँ क्या लिखूं मैं आगे बता दो भाई, मर्क्यूरी हो गया, टेट्रा थायोसाइनेटो एस हो गया, कोबाल्ट, कोबाल्ट निगेटिव एंटिटी है, कोऑर्डिनेशन एंटिटी देखो माइनस वन चार्ज आ रहा है क्योंकि एच जी का प्लस वन है, इसका मतलब कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे sure there is a negative charge, okay, इसलिए ये हो गया कोबाल्टेट, कोबाल्टेट। और ऑक्सीडेशन स्टेट मुझे फटाफट से आप लोग बताएँगे, यस जल्दी से बता दो भाई ऑक्सीडेशन स्टेट, देर मत करो प्लीज, बता दो ऑक्सीडेशन स्टेट, कुछ तो बताओ।
Plus three.
प्लस थ्री सही है, है ना, लेकिन बाकी लोग क्यों नहीं बताए भाई, ये तो बहुत इजी सा है, इसमें तो कोई दिक्कत ही नहीं है बेचारा। S N, S C N पे माइनस वन चार्ज होता है, चार एस सी एन है तो चार माइनस हो गया, चार माइनस में से एक प्लस तो एच जी का है, वो हमें पता है पहले से ही, तो इसका तो प्लस थ्री बचा, कोई रास्ता ही नहीं है क्योंकि माइनस फोर को काउंटर बैलेंस करना है ना। अब एक गलती हो गई हमें यहाँ पर, वो जरा देख लो, मेटल एच जी, इसकी भी oxidation state you have to mention, you have to mention. ये किसके लिए ऑक्सीडेशन स्टेट मेंशन करोगे जरा देख लो, ये सिर्फ उसी के लिए जिस मेटल की एक से ज्यादा ऑक्सीडेशन स्टेट पॉसिबल है। आप सोडियम और पोटेशियम के लिए मेंशन नहीं करेंगे, उनकी तो बच्चा बच्चा जानता है प्लस वन ऑक्सीडेशन स्टेट होती है, प्लस वन चार्ज होता है। लेकिन if the metal is mercury and like iron like copper, then you will write the oxidation state also because they have more than one type of oxidation states. ये रूल भी यहाँ पर आएगा। बात समझ में आ गई आपको? तो मेरे ख्याल से अब आप लोग मैक्सिमम नाम जो है ना वो लिख सकते हो, बस इतना ही है, इसमें ज्यादा कोई वेरिएशन ही नहीं था, आप लोगों को परेशान होने की ज्यादा जरूरत इसमें थी नहीं, ठीक है। अब जरा हम चलते हैं वहीं पर जहाँ पर, ओहो टाइम भी हो गया, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ज्यादा नहीं हुआ, आप लोग बने रहिए, छुट्टी के दिन है, आप लोग, अ, बने रह सकते हैं, नो इश्यूज। यस, थोड़ा सा जूम हो गया है, I think it is now very much clear on your screen. चलते हैं वहीं पर जहां पर हम हमेशा आते हैं। Yes, number one, number one please, number one, इसका तो नाम में कोई दिक्कत नहीं आनी चाहिए। ट्राई, ये जो पहले ए वाला है, फिर बाद में, अच्छा ये एक्वा भी ए वाला ही है, कोई बात नहीं, ये ए एम है, ये ए क्यू है, तो एक्वा पहले आएगा, ट्राई एमिन, ट्राई एक्वा, और फिर क्रोमियम थर्ड, और स्पेस, और फिर क्लोराइड। सही है क्या नाम बताना जरा, बताओ सही है क्या ये नाम? <clears throat>
Yes sir.
आगे चलें, इसका नाम चेक करो भाई, ये, ये नहीं, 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 इसका नाम तो मैं बताऊंगा, इट इज माई पार्ट, इसको छोड़ दो, इसको भी छोड़ दो। आपको क्या करना है, यस, इनके नाम एक बार चेक कर लो, ये एग्जाम्पल्स है सारे के सारे। ए नंबर चेक कर लो, ए नंबर ए नंबर चेक करो जरा। ए ए वाला है, क्लोरीन है और एन है, तो सबसे पहले डाई एमीन कर दिया इसने, कोई बात नहीं है। फिर इसने कर दिया क्लोरिडो, कोई बात नहीं है। फिर कर दिया नाइट्रिटो एन। अब नाइट्रिटो एन है ना, वो आप ब्रैकेट में भी लिख सकते हो, you can write in bracket. यहाँ पर इन्होंने एन के बाद इन्होंने डैश लगाया ना, देखो, ठीक है, तो you can write in bracket as well, ठीक है। Otherwise in the same style as it is mentioned in the NCERT, आपको कैपिटल एन जो डोनर एटम है उसके दोनों तरफ हाइफन मेंशन करना पड़ेगा, ठीक है, है ना। ओके, नाइट्रिटो एन और उसके बाद में प्लेटिनम सेकंड, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। हम्म, अब बी वाला देख लेते हैं। बी वाला मैं आपसे ही करा लेता हूं, आप ही इसका बी वाले का नाम लिखेंगे, है ना। बी वाला मैं आपसे करा लेता हूं, मैंने यहाँ लिखा ये और मैंने यहाँ सी आर लिखा, मैंने सी टू ओ फोर लिखा और मैंने ये लिखा थ्री। अब बता दो मुझे इसका नाम। सबसे पहले किसका नाम लिखोगे बताओ जरा। कैटायन क्या हो गया? पोटेशियम, कोई दिक्कत है क्या बताओ। अब कोऑर्डिनेशन एंटिटी का नाम लिखेंगे। कोऑर्डिनेशन एंटिटी में सबसे पहले लिगेंड का नाम लिखेंगे। लिगेंड कौन है बताओ जरा, लिगेंड को पहचानो। सी टू ओ फोर कौन सा लिगेंड है? टू माइनस आता है इसके ऊपर, ऑक्सलेट है भाई, क्या कर रहे हो ऐसे? डाइडेंटेट लिगेंड आपको परेशान करेंगे, डाइडेंटेट लिगेंड है ये, डाइडेंटेट की तो लिस्ट बना के चिपका लो दीवार पे, ठीक है। ये ऑक्सलेट है, हो गया। तो आप क्या लिखेंगे? ट्राई ऑक्सलेटो, राइट, ट्राई ऑक्सलेटो। उसके बाद क्या लिखेंगे? क्रोमियम लिखूं या क्रोमेट लिखूं, क्या लिखूं बताओ जरा। What should I write, chromium और क्रोमेट?
Chromium
क्यों भाई क्रोमियम क्यों लिखूंगा? कोऑर्डिनेशन एंटिटी नेगेटिव चार्ज है, क्या कर रहे हो ऐसे? पहले पोटेशियम है, पोटेशियम है इसका मतलब एक पोटेशियम पे थ्री चार्ज होता है, थ्री प्लस, ओ सॉरी, एक पोटेशियम पे प्लस वन, तो तीन पोटेशियम पे प्लस थ्री, इसका मतलब हमारी कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे थ्री माइनस चार्ज है। जब नेगेटिवली चार्ज है तो आप ए टी लगाएंगे मेटल के नाम में, अभी तो हमने सीखा था। तो क्रोमियम को क्या लिखोगे बताओ जरा?
chromate.
Chromate, yes, very good, very good, chromate. Oxidation number और बता दो फटाफट, ऑक्सीडेशन नंबर और बता दो। ऑक्सीडेशन नंबर के बिना इनकम्प्लीट होता है नाम। कैसे निकालोगे ऑक्सीडेशन नंबर? मैं बता देता हूं, मैं बता देता हूं। इसमें पॉजिटिव चार्ज आपके जो के प्लस है वो कितने हैं? तीन है ना, तो आप इसमें थ्री प्लस चार्ज तो वैसे हो गया आपका। अच्छा, इसका वैसे नहीं करते हैं, इसका तो वैसे करते हैं जैसे मैंने बताया था। इसका फॉर्मूला क्या है भाई, बता सकते हो क्या? फॉर्मूला क्या है? चार्ज ऑन, बताना जरा, coordination entity equal to oxidation state of metal plus में चार्ज ऑफ लिगेंड्स, यही तो है। तो चार्ज ऑन कोऑर्डिनेशन एंटिटी बताओ, कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे कितना चार्ज है, फटाफट बता दो मुझे।
कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे कितना चार्ज है, जल्दी से।
Minus three.
Minus
Minus three, minus three, क्योंकि पोटेशियम थ्री आ गया ना यहाँ पर, एक पोटेशियम पे एक प्लस तो तीन पोटेशियम पे तीन प्लस, इसका मतलब कोऑर्डिनेशन एंटिटी पे माइनस थ्री, यहाँ आप लगाएँगे minus three equal to oxidation state of metal, आपको पता नहीं है, आपने लिया X plus charge of ligand. अब एक लिगेंड पे माइनस टू चार्ज होता है, कैसे, C two O four two minus, ये ऑक्सैलेट लिगेंड है, एक लिगेंड पे दो माइनस, कितने लिगेंड है, तीन, तो कितना हो गया थ्री मल्टीप्लाइड माइनस टू, यही हो गया ना, three number of ligand minus two charge of one ligand, okay, तो ये हो गया। अब आप क्या करोगे भाई, एक्स की वैल्यू कितनी रखूँ बता दो जरा, ये क्या आ गया, एक्स माइनस सिक्स आया कि नहीं आया बताओ जरा, ठीक है। अब ये एक्स माइनस सिक्स आ गया तो एक्स की वैल्यू क्या रखूँ मैं बता दो, हम्म, एक्स इज इक्वल टू क्या हो जाएगा,
थ्री।
प्लस थ्री आ गया ना, ठीक है, है ना, x is equal to plus three आ गया, ओके। तो इस तरह से ये प्लस थ्री ऑक्सीडेशन स्टेट हो गई। आप यहाँ रोमन नंबर में मेंशन करेंगे, ये लो, ये इसका नाम हो गया, ये इसका नाम हो गया, ठीक है। तो इस तरह से ये जो, आ, एनसीईआरटी की एक्सरसाइजेज हैं, है ना, नेमिंग वाली, वो आप एक बार सारी की सारी देख लेना, कोई भी दिक्कत आए तो मैं यही हूँ। ये देखो, ये नेमिंग की, ये फॉर्मूला राइटिंग की है, सॉरी, ये नेमिंग की है, ठीक है, है ना। तो ये नेमिंग का एक तो प्रॉब्लम नंबर 9.2 और एक है हमारी प्रॉब्लम नंबर 9 पॉइंट, ये एग्जाम्पल 9.3, ठीक है। और फॉर्मूला राइटिंग भी आप लोग कर लेना, कोई दिक्कत नहीं है, एक ही बात है, है ना। आप क्या कर, क्या करोगे, ये आपके लिए क्वेश्चन हो गया, this is question for you, you will write the name and you will check in the questions, इससे चेक करोगे। बात समझ में आ गई, ये भी आपके लिए क्वेश्चन है, है ना। तो एग्जाम्पल 9.1 और, uh, इन टेक्स्ट क्वेश्चन 9.2, ओ सॉरी, एग्जाम्पल 9.2, इन टेक्स्ट क्वेश्चन 9.2 और इन टेक्स्ट क्वेश्चन क्या है 9.3 भी है क्या, नहीं 9.2 है, 9.1, 9.2 तो इन टेक्स्ट क्वेश्चन है और 9.2, 9.3 एग्जाम्पल है, ये आपको करने हैं, ठीक है।
सर आज वाले सेंड कर देना नोट्स प्लीज ग्रुप में।
हाँ ठीक है, और एक मिनट रुको, पहले ये बंद करते हैं।